हलो फ्रेंड्स आप सभी का अपने HDS Tutorial पर स्वागत है तो क्या आप भी Scholarship का इंतिजार कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा important है यहाँ पर देखिए प्री और पोस्ट मेट्रिक छातवृत्ति का वितरण समय करने सब्सक्राइब का आदे से मिल गया है प्री मेट्रिक यानि की क्लास एक से लेकर क्लास 10 तक का इसकोलर्शिप को प्री मेट्रिक कि कहते हैं और वहीं पर पोस्ट मेट्रिक scholarship class 10 से उपर वाले class को postmetric कहा जाता है तो आप लोगों का scholarship बहुत जल्द मिल जाएगा आप लोगों को पता होगा कि SCST और OBC वालों को scholarship मिलता है बाकि जेनरल वालों को scholarship नहीं मिलता है तो चलिए आज का हम लोग article को पढ़ते हैं आज क्या news को देखते हैं क्या लिखा हुआ है कब तक आप सभी को scholarship मिलेगा और scholarship पाने के लाब को क्या क्या करना पड़ेगा किस तरीके से आपको आधार जो है उसको bank के साथ link करना बहुत जोररी हो जाता है आप लोगों का जाती बनना चाहिए इंकम सेटिफिकेट वगएर रहना चाहिए तब ही आपको scholarship मिलेगा तो चलिए इसका हम लोग details से पढ़ते हैं देखते हैं क्या लिखा हुआ है दिखिरांची हिंदुस्तान ब्यूरो अनुशूचित जाती अनुशूचित जाती और पिछड़ा वर कल्यान मंत्री दिपक बिर्वा ने अधिकारियों से कहा कि छात्वृत्य भुकतान किसी प्रकार से लंबित ना हो यानि कि किसी भी कारण से छात्वृत्य देने में देरी नहीं होना चाहिए इसके लिए योजनाबद तरीके से कारी करें साथ ही जीला अस्तर पर समन्वय स्थापित कर छात्रों को छात्वृत्य का लाप दे मंत्री के निर्देश के बाद अधिवसी कल्यान आयुकत अजैनात जाने उपायुकतों को निर्देश दिया की वेपरतियक जीले के सभी संकुल अस्तर पर कैंप लगा कर मिसन मोड में सभी छात छात्राओं का आधार कार बनाने आधार कार को बैंक खाते से जोड़ने के वाईसी कराने ओनलाइन जाती आउड आये परमान पत्र बनाने का कारे कराएं देखे छात वृति अगर आप चाहते तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए सबसे पहला तो आपका आधार कार बना हुआ होना चाहिए आधार कार आपका बैंक के से लिंक होना चाहिए के व पर्मान पत्र होना चाहिए। मंत्री ने दिया है यानिकि जिनको जिनको 2023-2024 में इस्कोलर्षिप नहीं मिला है 15 जुलाई तक आप सभी को इस्कोलर्षिप मिल जाएगा ठीक है लगभग और 25 दिन के अंदर आप सभी का इस्कोलर्षिप आपका अकाउंट में आ जाएगा चेक कीजिएगा और अगर आ गय जिसका भुकतान भी पूरा करने के प्रति गंविर्ता से कार करने की बात दिपक बरवाने कही है इसके लाव मंत्री ने उपायक्तों से यह भी अपिल की है कि सभी विद्यालियों के बाल संसद में एक छात्वृति मंत्री बनाय जाए जिससे छात्षात्राओं को मिलने वा आप सभी के अकाउंट में छात बृति का पैसा आज आएगा चेक जरू कीजिएगा और अगर वीडियो बाद में आप देख रहे हैं 15 जुलाई के बाद में तो आप लोगों इसे कमेंट जरू कीजिएगे कि आपके अकाउंट में पैसा आया या नहीं आया और कितना आया तक आपके अकाउंट में आ जाएगा थैंको पर वाचिमें वीडियो जय हिंद जय भारत